नमस्कार, मैं Raghunath Prasad. बिहार CASTE SURVEY के रिपोर्ट के बाद वैसे एलिमेंट्स जो सोशल जस्टिस के प्रति सकारात्मक व्यू नहीं रखते, वे कंफ्यूज हो गए। उनको ये उम्मीद ही नहीं थी कि बिहार का CASTE SURVEY सामने आ जाएगा, लेकिन ये हो गया। बिहार सरकार ने इसे अच्छी तरह से प्रकाशित कर दिया। अब वैसे तत्वों को ये कहने में कि वे CASTE SURVEY का सपोर्ट करते हैं या अगेंस्ट करते हैं, वो झिझक महसूस कर रहे हैं। न उन्हें उगलते बन रहा है, न निगलते बन रहा है। तो उन्होंने भ्रम फैलाना शुरू किया समाज में कि अब जिनकी संख्या जितनी अधिक है उन्हें मुख्यमंत्री पद सौंपा जाना चाहिए। मैं वैसे तत्वों से ये कहना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री का पद या मुख्यमंत्री का पद ऐसा पद नहीं है कि उसको आप कास्ट के आधार पे बांध सकते हैं। जिनकी जितनी संख्या भारी उनकी उतनी हिस्सेदारी का यह अर्थ नहीं होता है। इसका अर्थ होता है कि जिनकी जितनी संख्या भारी है उनकी हिस्सेदारी कहाँ होनी चाहिए, तो सेंट्रल सर्विसेज और state services including public sector undertakings होना तो चाहिए प्राइवेट सेक्टर भी, कि उनमें उनकी हिस्सेदारी क्या है। Group A services, group B services, group C services, group D services. आने वाले वीडियो में मैं इसे जारी करूंगा कि किनकी कितनी भागीदारी है। तब ऐसे तत्वों को आंसर देना चाहिए कि इस संबंध में आपको क्या कहना है। इसलिए भागीदारी उसमें कि SC, ST, EBC, BC, minorities की भागीदारी वास्तव में वहाँ कितनी है, क्या प्रतिशत है उनका आबादी के अनुसार। पहले लोग ये अनुमान करते थे कि बिहार में भी ए, ये कहिए कि 1931 के जनगणना के अनुसार बावन प्रतिशत के आसपास पिछड़ों की आबादी होगी, लेकिन पिछड़ों अति पिछड़ों को मिलाकर बिहार में तिरसठ प्रतिशत आबादी है। उस समय से और लोग अचंभित हो गए हैं कि ये क्या हो गया, क्योंकि यह स्पष्ट हो गया कि चौरासी पचासी प्रतिशत आबादी सामाजिक न्याय की है। मैं वैसे तत्वों से जो समाज में भ्रम पैदा पैदा करना चाहते हैं और ये कि उनको त्यागपत्र देना चाहिए तो उनको त्यागपत्र देना चाहिए, वैसे लोगों से मैं कहना चाहता हूँ कि आज भी जबकि उन्नीस सौ तिरानवे में मंडल आयोग की अनुशंसा लागू हुई, सत्ताईस प्रतिशत केंद्रीय सेवाओं में आरक्षण मिला, दो हज़ार छह में शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण मिला सत्ताईस प्रतिशत पिछड़े वर्ग को, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति को संवैधानिक आरक्षण पहले से है।
तो 30 वर्षों के बाद भी आज भी चार राज्य ऐसे हैं और एक यूनियन टेरिटरी ऐसा है जहां OBC को कोई आरक्षण नहीं है, और ये राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप। वैसे तत्वों को यह जानना चाहिए कि क्या ये राज्य और यूनियन टेरिटरी ऐसे हैं जहां पिछड़े वर्ग की कोई आबादी नहीं है? क्या वहां पर सर्वे या सेंसस नहीं होना चाहिए कास्ट का? और आप क्यों चुप बैठे हुए हैं? या जो दल इस तरह का भ्रम पैदा कर रहा है उनको यह सीधे डिमांड करना चाहिए कि हर राज्य का अलग अलग तो सर्वे अब तो होना ही है, मजबूरी है सभी राज्यों की। बिहार के CASTE SURVEY के प्रकाशित हो जाने के बाद श्री नीतीश कुमार जी ने ये ऐसा आ, काम कर दिया है जिसको फॉलो करना ही पड़ेगा सभी राज्यों को, और आने वाले कल में केंद्र सरकार को भी सोचना पड़ेगा कि आखिर इन चार राज्यों में और यूनियन एक यूनियन टेरिटरी में आज भी पिछड़े वर्ग को क्यों नहीं आरक्षण। इसके अतिरिक्त कई राज्य ऐसे हैं जहां आज भी कम से कम जो 27% आरक्षण होना चाहिए वो आज भी नहीं मिला है, सिर्फ ये कहते हुए कि 50% की सीलिंग नहीं बढ़ाई जा सकती है। मैंने एक वीडियो जारी किया था जिसमें मैंने नवंबर 2022 में जो फैसला हुआ है ईडब्ल्यूएस RESERVATION का, उसमें महत्वपूर्ण पाँच छः बिंदुओं की चर्चा मैंने की, जिसमें यह स्पष्ट है कि यह कोई ये ऐसी सीमा नहीं है कि इसको समाज वेलफेयर के लिए या जो मार्जिनलाइज्ड क्लास है, जो जिनके कल्याण की बात होनी चाहिए, उनके लिए ये सीमा तोड़ी नहीं जा सकती। और जब सीमा टूट ही गई है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तीन दो के बहुमत से दस प्रतिशत आरक्षण देने के बाद करीब करीब सभी राज्यों में आरक्षण पचास प्रतिशत से ऊपर है, साठ प्रतिशत से लेकर अस्सी प्रतिशत के बीच में आरक्षण है। तो फिर ऐसी कोई बात नहीं है, भारत सरकार अगर चाहे तो इस समस्या का निदान निकल ही सकता है। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट नवंबर 2022 के ईडब्ल्यूएस में जो जजमेंट है उसके आधार पर निश्चित तौर पर जो विचार होगा वो विचार किया करेगी ही। और भारत सरकार यदि चाहे तो इसमें आवश्यक कार्रवाई करते हुए जो परसेंटेज केंद्र में बढ़े या राज्यों में, लेकिन केंद्र में बढ़ने के लिए कास्ट सेंसस जरूरी है। तो 2021 के पेंडिंग सेशन ये सेंसस के लिए वैसे तत्वों को कहना चाहिए कि अब सेंसस जरूरी है, कास्ट सेंसस, ताकि सबका ये पता लग जाए कि क्या है। और इन सारे मुद्दों को बहुत गहराई से श्री राहुल गांधी जी ने दिनांक 9 अक्टूबर 23 को प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसको डिटेल बतलाया है, जो बहुत बड़ी बात है। मैं वैसे तत्वों से कहना चाहूँगा, ये ऐसे राज्य हैं जहाँ 27 प्रतिशत आरक्षण भी अभी तक अन्य पिछड़े वर्ग को नहीं मिल पाया। छत्तीसगढ़ में अभी भी सिर्फ 14 प्रतिशत आरक्षण है और मामले कोर्ट में जाकर लटक जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में क्लास वन और क्लास टू में 12 प्रतिशत, क्लास थ्री, क्लास फोर में 18 प्रतिशत आरक्षण है। जम्मू एंड कश्मीर में एरिया के आधार पर ज़्यादातर आरक्षण है, दो प्रतिशत बैकवर्ड क्लासेस को अलग से आरक्षण है। झारखंड में यह आरक्षण सिर्फ चौदह प्रतिशत है, मध्य प्रदेश में सिर्फ चौदह प्रतिशत है, महाराष्ट्र में सिर्फ इक्कीस प्रतिशत है, मणिपुर में सत्रह प्रतिशत है, पंजाब में बारह प्रतिशत है, राजस्थान में इक्कीस प्रतिशत है, सिक्किम में इक्कीस प्रतिशत है, उत्तराखंड में चौदह प्रतिशत है और पश्चिम बंगाल में सत्रह प्रतिशत आरक्षण है। इसके अतिरिक्त जो यूनियन टेरिटरी दादर नगर हवेली है वहाँ सिर्फ पाँच प्रतिशत आरक्षण है। मैं ऐसे तत्वों, संगठनों और दलों से अनुरोध करना चाहता हूँ जो भ्रम पैदा कर रहे हैं सोशल जस्टिस में, वहाँ पर कोई फूट होगी नहीं। देर सवेर आज भले जातियों की संख्या को देखकर लोग अपनी अपनी बात को रख रहे हों, वो ठीक है, लेकिन जब वक्त आएगा सोशल जस्टिस यूनाइटेड होगा, S C, S T, E B C, B C और माइनॉरिटी, वह सोचने को बाध्य होगा कि वास्तव में कौन से संगठन से, किस दल से सामाजिक न्याय को लाभ हो सकता है। और मैं वैसे तत्वों से जो भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं उनसे मैं अनुरोध करता हूं कि राष्ट्रीय स्तर पर तो कास्ट सेंसस होना ही चाहिए और सभी राज्य को भी अपने अपने यहाँ कास्ट सर्वे कराना ही चाहिए, ताकि ये स्पष्ट हो जाए कि किस जाति और किस कैटेगरी की अनुसूचित जाति की क्या आबादी है, अनुसूचित जनजाति की क्या आबादी है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की क्या आबादी है, पिछड़ा वर्ग की क्या आबादी है और अन्य धर्मावलंबियों की क्या आबादी है, ताकि उच्च जाति की क्या आबादी है, ताकि जो लोग पीछे रह गए हैं विकास की धारा में उनके लिए विकास की योजनाएं उस ढंग से बनाई जा सके। और जहां तक आरक्षण का सवाल है, सरकारी नौकरियों में उसके लिए आरक्षण के दायरा को बढ़ाया जा सके। अब चूंकि ये मांग अब रुकने वाली है नहीं, जो धारा एक बह गई है वो बहेगी और वो अपना अपना स्थान ढूंढेगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।